तो दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं और दोनों ही करेक्टर अजे दिवगन और अक्षे कुमार दिर्श्यम जहां एक तरफ मिस्ट्री थिलर मुवी थी दूसरी तरफ रुस्तम हिस्ट्री थिलर मुवी थी अगर हम बात करें अक्षे कुमार की एक्टिंग की तो अक्षे कुमार ने काबिले तारीफ एक्टिंग क बात करें तो अजे दुगण, दोनों ही स्टोरीस एक तरह से सिमिलर थी, दोनों ही स्टोरीस में अपनी फैमिली के लिए लड़ते, नजर दिखाई देते हैं, दोनों ही करेक्टर, जहां एक तरफ दृष्यम में, अजे दुगण ने अपने करेक्टर और रोल से, हर किसी पब दिखाया गया रुस्तम में रुस्तम में जहां एक तरफ नेवी पुलिस आफिसर का किरदार निभा रहे अक्षय कुमार ने काबिले तारीफ एक्टिंग की और उस टाइम की अगर बात करें तो ये मूवी बहुत ही शांदार थी और इस मूवी के में जहां करेक्टर थे एक स करेक्टर थे जहां अक्षय कुमार इसा गुपता इलिना डिक्रूस के साथ साथ बहुत सारे करेक्टर आपको दिखाई दे रहे थे और इस मूवी के बजट की बात करें तो ये मूवी सिर्फ पचास करोड पर बनी थी और इस मूवी ने 127 करोड का इंडिया का कलेक्शन और वर्ल्ड वाइड में इस मूवी ने 127 करोड की कमाई कर ली थी वहीं अगर मैं बात करूँ दृष्यम मूवी की तो दृष्यम मूवी भी अपने टाइम की एक शांदार मूवियों में से एक निकल कराई थी जिसकी जिस पर एक्टिंग कर रहा है आजी दुवन को सभी लोग मूवी का जो बजट था 58 करोड और इस मूवी ने ओवर ओल इंडिया के कलेक्शन में 70 करोड की कमाई की और ये मूवी ओवर ओल वर्ल्ड वाइड में सिर्फ 110 करोड का कलेक्शन कर पाई लेकिन इसके बावजूद जब ये मूवी TRP के मामले में देखा जाए तो दोनों ही मूवी इस हाई रेटेड मूवी रही और दोनों ही मूवी ने अच्छा खासा कलेक्शन किया और आज भी ये मूवी दोनों मूवी आप लोग अपने टीवी पर देखते होगे और कैसी लगी ये आप लोग को मूवी प्लीज कॉमेंट करके बताना इन दोनों में से किसका अपसे ज़्यादा परफेक्ट रोल था आप प्लीज कॉमेंट करके बता सकते हैं अगर बात करें रुस्तम मूवी की रुस्तम मूवी के गाने भी बहुत ही शांदार थे और दृश्यम मूवी की बात करें तो दृश्यम मूवी का एक सैट सॉंग था वो बहुत ही शांदा आप लोगों को ऐसी लेगी थी ये दोनों मुवीज प्लीज कॉमेंट करके बताना अच्छा लगी ये वीडियो तो शेर करना मैं चलता हूँ आप से विदा लेता हूँ पापाएं